वेल्कम बैक टू कुरियर गोल्स कैसे स्टूरेंट्स आप सब लो चले कल की क्लास किस किस ने देखी आज का जो टॉपिक है वो है हमारा प्रिमेट्स एडेप्शन ठीक है अभी तक हम कम्प्रीट कर चुके हैं आज थी क्लासीफिकेशन ओफ पोसरी प्रिमेट्स, ठीक है यह फॉर्स टॉपिक था जो हमने कंप्रीट केयी हैं उसके बाद हमने कंप्रीट केया है इविलिशन, ठीक है । resonates यह आपका चैप्टर 1.5 का टॉपिक है, ठीक है, चैप्टर नमबर 1.5, अभी तक हम लोग 9 तो 10 चैप्टर जो है, वो पूरा कम्प्लीट कर चुके हैं, ठीक है, तो चलिए आज का टॉपिक क्या है, प्रिमिट्स ऑफ एडप्शन, ठीक है, एडप्शन के वाद हम इसकी टे करेंगे, ठीक है, यह में दो टॉपिक है, इसके अंदर, और भी चीज़े हैं इसमें, जो बच्चु ही है, चैप्टर 1.5 में, अप्रोक्सिमेटली आज थर्स्टे, संदे तक अप्रोक्सिमेटली यह चैप्टर भी आपका 1.5 चैप्टर जो है, वो पूरा कम्प्लीट हो जाएगा, ठेक है, ठेली स्टार्ट करते हैं प्रिमिटि मेंच, क्या होते हैं, पर्सलि फर्स्ट प्रिमेटली अज़ली मेंबर अफ वर्तिवे लेट क्लास की, उसको क्या बूलते हैं,. मैं में में लिया, ठेक है, ऐसके अंदर प्रोक्सिमेटली 4000 में में disp robotic ये में में चल इसका part है फ्ले सेंट्र में मोंड्ड का प्रीमिट्स के है? आजा partこと subgroup of placenta000 ना सेंट्र में तीन type के प्रीमिट्स होते हैं जो हम पहले भी क्लासे में पढ़ चुके है प्रीज अ और मॉन्पी और न्यो म器 एं अम् आपको मैंने कल बता था कि old mungkin old feeling engine and new world monkey जो है वो किसे split हुए है, मतलब इसका main origin क्या है, इनका main part क्या है, anthropoids यह मैंने आपको कल की class में बता आया था, इसमें भी कल का lecture नहीं देखा है, प्लीज आप लोगों से request है, प्लीज कल की class आप जाके देखे, आपको पूरा समझ में आ जाएगा, तो enterprise divide हुए थे old world monkey में और new world monkey में ठीक है, और third है app, तो हो गए pre monkey, फिर आया old world monkey, new world monkey, और तीसरा है app, ठीक है, यह आपकी चार चीज़े हैं, यह आपके तीन टाइपस है, यह दोनों एक ही में आते हैं और यह दोनों अलग अलग है, तो प्रिमिट के कितने टाइप है, प्रिमिट जो है वो थ्री पार्ट्स में, थ्री टाइपस में डिवाइड़ेड़ेड है, ठीक है, अधिन टाइपस होते हैं, और है हैं, और बोदी इन हेर एं हुमन, हुमन की बोडी पर पर होते हैं? और बोदी आपसे होते हैं, हेर प्रिजेंट होते हैं, लॉंग गस्टाइशन अद लेवर्ट मतलब रलेतिव तो अळर ताइप अजोश्ड़ेट अच। अधिया बीटिटि होते हैं में में कि वो अपने body temperature को constant रखते हैं ठीक हैं increase the body size, greater ability for learning and behavior flexibility अब आते हम characteristics पे प्रिमिट्स के ये common mammal traits थे अब आते हम characteristics पे प्रिमिट्स के difficult to define by one or more two common traits प्रिमिट्स जो है वो generalized rather than the specialized mammal है defined by the evolutionary traits not all traits found in every member of the order अब मैंने जब आपको के class करवाई थी तो इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें पहले बताएं थी इसमें मैंने hand, foot, ठीक है और locomotion और vision, binocular vision ये सब भी बता है था तो इसमें के तरह आगे है limb and locomotion इंके अंदर के tendency होती towards erect posture but pyramid जो होते है वो utilize करते है number of type of locomotion, बहुत सारे type के locomotion तो जोते है, bipedal हो गया, walker हो गया, fist walker हो गया, limb jumper हो गया ये types of locomotion है किसमें? pyramids में हर type के pyramids जो है, उनके अपना अलग तरह का locomotion होता है, humans कौन से locomotion करते हैं, वो अपने दौनों पैलों से ही walk करते हैं, ये क्या है, types of locomotion head or feet क्या है, इसमें क्या होता है, आपके हाथ में 5 उंलिया प्रिजेंट होती है five digits of hand feet है, possible thumb होता है, वो किसी इसके लिए काम आता है, वो किसी भी चीज को पकडने के लिए काम आता है, the most derivative and partially possible big toe, nail on all or some digits, highly sensitive pads on the digital hand, ये क्या है कि किस के बारे में hand or feet के बारे में ये देखो, primitive and chimpanzee के हाथ, chimpanzees के feet, ठीक है फिर गोरिला के feet, ये देखिए और फिर ये lastly किसके feet है, human feet, तो कितना evolution हुआ है इन लोगों के feet को आप देखेगे तो आपको इन लोगों के feet कम और hands जादा लगेंगे बट ये कहें उन लोगों के feet हैं और ये last human feet क्योंकि अब इन लोगों के teeth हैं अपने teeth का structure अलग होता है तो उस structure अलग होने के वज़े से उनके diet का भी चीदे अलग होती जैसे मैंने कारी की class में आपको पताया था कि बहुत साल पहले जो mammals थे वो भी plants पे रहते थे तो plants पे रहने के वज़े से उनका teeth भी उसी सापसे था और उनको क्या generalize कि अगया scientist ने क्या generalize कि कि वो लोग भी क्या खाते हैं वो fruits ही भाते हैं क्यों plants पे रहते ठीक है sense of brain vision enhanced all function reduced and complex brain vision के है all pyramids heavily on vision ठीक है color vision pyramids में होता है stratoscopy vision eye in the front of the skull ठीक है overlapping field of the vision 3D vision होता है जो मैंने आपको कल की class में भी बताया था वो binary color vision जब मैंने आपको कल की class में बढ़ाया था तब मैंने उसमें 3D vision आपको बताया था increase the depth of point to pounder ठीक है why should why would this be the adaptive trait मतलब thinking environment hint के तर stratoscopy vision यह का example है मतलब diagram maturation and learning as a placental mammals the pyramids have a relatively long period ठीक है also have a few offspring delayed maturation longer life span other than the mammal greater dependence on the learned क्या खिरन करते है behavior behavior में क्या है increase the flexibility in behavior tend to live in the social group in many pyramids social group males are permanent member males क्योंते है permanent member होते है unusual along the members अब आता है urbanolar adoption hypothesis यह क्या है adoption की hypothesis है traditionally this adoption is seen as a primary factor in the primitive evolution की कहा देखा गया जो primitive evolution के primary factors है उसमें इस adoption को हमने देखा हमने क्या देखा selected for the 3D and color vision ऐसा क्यों हुआ grasping lag and feed to grass एक है tropical environment मतलब varied food visual prediction prediction hypothesis क्या alternatively 2A hypothesis primates have a first evolved in forest underground undergrowth relying on the insect diet जब वो आहात और उससे insects कर लेते है graphs कर लेते the grasping hand and vision for the grabbing insects मतलब tree jumping came later a means of locomotion that grasping hand to allow how to choose हम कैसे चूज करते हैं कौन सी hypothesis जो है वो सही है यह हम कैसे चूज कर सेते हैं यह हम कैसे चूज कर सेते हैं यह नहीं है not necessarily mutually exclusive जो बहुत सारे primitive हैं many primates feature may be have a develop is not हमनों setting regardless primitive है the primary tree whatever there is your trait has an ancestor not a pre-admitted from the existence यह geographical distribution है यह new world primitives है और यह पूरा जो भी world है इतना portion जो है वो किसमें आता है old world primitive तो most primitive आता अर्बोरियल living in the forest and the woodlanded area old world pyramids spend करते हैं mostly अपना time कहां पर spend करते हैं अपना time जो है वो land पर spend करते हैं mostly time no pyramids expect for the human it's fully testicle all spend some time in the tree और कुछ pyramids अपना जो time है वो कहां पर spend करते हैं trees पर spend करते हैं ऐसे सारे humans ही नहीं है but कुछ testicle humans है जो अपना time है mostly वो कहां पर spend करते हैं trees पर spend करते हैं ठीके फिर आता है point to pounder what's so great about the tree तो डाइट and tree जो omnivores है ठीक है कि omnivores क्या होते हैं ठीक है आपने लोग में को कमेंट में बताइए कि omnivores हम किसको भोलते हैं although some pyramids refers some food item over other most of eat a combo of the food, leaves and insects some do eat meat chimpanzee and यह सब कहा है वो क्या eat करते हैं meat को आखाते हैं some other leafs specialize किसे हम monkey भोलते हैं monkeys कहके हैं वो leafs को eat करते हैं कुछ leafs को और जो chimpanzee chimps हैं वो किसको eat क्या खाते हैं वो meat को eat करते हैं यह देखो यह non-rich यह तो egg वो खा रहे हैं यह बनाना यह leaves खा रहे हैं टीथ भी चार टाइप के होते हैं प्री-molar, molar जो हमारे टीथ जितने भी होते हैं उसी टाइप के हैं तो कुछ टीथ इंगे biting and cutting का काम करते हैं कुछ grinding का काम करते हैं crushing करने का जो premolar टीथ हैं premolar और molar टीथ जो होते हैं वो crushing and gardening का grinding का काम करते हैं ठीक है तो यह इनका टीथ का work है each primitive species has a specific dental pattern सबका specific dental pattern होते हैं यह वाले molar, premolar होते हैं और यह तो यह क्या इनका specific dental pattern ठीक है अब आते हैं लोको मोशन में जितनी भी pyramids होते हैं वो quadrupedal होते हैं ठीक है many use more than the one form of locomotion long flexible spine होती है जो provide करती है greater from the heel length ठीक है type of locomotion यह देखिए vertical clinging it's semi combo limping जिसको बोलते हैं bipedalism and quarterpedalism ठीक है यह दखिए यह पूरा classification है यह primos आपने मैंने जब आपको first पहले PPT लीती उसी में आया था प्रीवंकी जिसको बोलते हैं ठीक है तो यह क्या है प्री मंकी प्री मंकी प्री मंकी फिर मंकी और एप प्री मंकी भी जो वो डिवाइड हो जाता है जो मैंने कल आपको पूरे यह तीनों बतायते पंकी और इस न्यू वर्ल्ड और ओल्ड वर्ल्ड मंकी में डिवाइड होता है यह पूरा इनका एक क्लासिफिकेशन है यह आप इसको इस चार्ट भी बोल सकते हो यह आप जरूर याद करना या इसको कहीं लिखके रख लेना आपको बहुत एजी रहेगा चीजों को डिफाइन करने में और यह पता रहेगा किसके बाद क्या चीज हुई थी यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है आप में फिर सबसे लास में क्या हुमान आ गए चेंप आएंगे गोरिलाज हो गए तो यह आपको बहुत एजी है गो इसलिए मेरी आपनों से रिक्वेस्ट है कि इस शार्ट को जो है वो आप एक पेपर पे बना के जरूर रख लिएगा बहुत एजी रहेगा आपको सारी चीज़ें रिवाइस करना टेक्सनोमी इस और जर्णल तो मोर्स पेसिफिक और प्रिविट गृप्ट इन दा ओर्डर अ प्रिमेंट्स सब ओर्डर में क्या क्या है देखो यह मैंने आपको कल भी बताया था इसे सब ओर्डर में यहां पर प्री मंकी में क्या दिया हुआ है यूमार लोतेज और यही यह क्या है प्री मंकी तीनों आगे जो मैं अपकल पढ़ा चुकिया है फिर आया एंत्रोपोडिया जो मैंने आपको भी बताया था मंकी पैंस हुमन्स प्रिजेंट होंगे ठीक है परफस आप दा टेक्सनोमिकल क्लासिफिकेशन तो शो दा इविशनरी रिलेशंशिप अनि माला सब्सक्रणाइबक डिलेशंभाइब कर दाओ यह साथिप गसिता लिफ थे बाइसिटा एंत्रोप बड़ाइब करें आज लिफसेशन परफसेशं़ ना नेस्री परफेक स्टडी अफट अफारिक अविशन् एंत्स क्रोंटलित होंगे खिंट एंत्रोगे श्रीक स्व यह हमेशा DNA studies पे बेज़ जाएं, आप कभी भी अगर आप पुरानी study लेके चलेंगे, यह पुरा study लेके चलेंगे, humans और chimps और chimps पे, तो यह हमेशा किसके बेज़ पे होता है, DNA की studies पे बेज़ पे होता है, और DNA study जो है, human और chimps की जो होता है, वो बहुत जादा closely relate करती है, some researchers used to a different scheme to show the closeness of the chimps on the human, तेक है, survey of the living permits, अब इसमें आया था lumen and loresin, जो मैं आपको बताया है, इन में के ग्रेटर, long strand मतलब, इनकी long push होती, जो मैंने कल आपको दिखाया थी, make the irritate, more literacy, placed eye, literally eyes, इनकी eyes बहुत बढ़ी होती है, shorter maturation होता है, dental comb होता है, इनकी lower में, जो इस होते हैं, वो lower में present होता है, देखिए, देखिए, यह lumer है, इनकी tail अब्भी होती है, lumer, and roses, ठीक है, lumer का है, many different species, despite the fact in the absence of the completing, इस बहुत सारे अरिया में present होता है, ठीक है, range क्या है, range in the size around the 5 to 2 o to the 2 plus 2, 22 lbs, large numbers are the omnivorous होते है, small numbers are the infective virus होते है, बहुत सारे जो abnormal है, arboreal, arboreal है, other are more testicle, कुछ arboreal है, कुछ testicle है, some lives in the large social group, कुछ बहुत जादा social group में रहते हैं, other are monogromous pairs है, ठीक है, similar in the appearance, इनका अलिमर का इस appearance बिल्कुर similar है, but tropical habitats है, इस श्री लंका, इंडिया, एशिया, अफ्रीका में present होते हैं, survive by the adopting habits, इनका नुकचर जो habits हैं, वो adapt कर रहा क्यों होते हैं, competition होते हैं, avoidness with the monkey, इसके अंदर blush baby जो होते हैं, वो active vertical climber है, sorry almost entirely insective होते हैं, कैसे ही insective होते हैं, ठीक है, diet supplemented with a fruit jam and leaves, कि इनके diet के fruits, gum and leaves, ठीक है, quarter pedalism है इनका, ठीक है, climbing का, विजन जो है वो stratoscopy है, but less developed than anthropodiates, ठीक है, color vision, but इनको ये इनका अंदर प्रिजन ही नहीं होता, crew on second tour not fully nailed, longer lifespan, then similarly size as a mammal, ठीक है, ये आ रहे है, ये next assessment, ये किस में आते हैं, ये भी pre monkey में आते हैं, ठीक है, pre monkey के हैं, ये तीनो examples, ये कहां पे, south east asia में present होते हैं, mated pair offspring, ठीक है, diet के insect and small vertebrae, उनको catch करके वो branches से खा लेते हैं, ठीक है, difficulty classify के, small size होते हैं, grooming claw है, ठीक है, lack of the nose, most nose pad जो हैं वो नहीं होते, orbit fully unclosed by the bone, ठीक है, जो अब anthropoids हैं, जिसके अंदर monkey, apes और human beings आते हम वो पढ़ेंगे, ठीक है, यह यह बहुत सारा विचाया अपका, इसमें आपका taxonomy भी cover हो गया है, तो taxonomy, अब जो एंट्रोप्रेट्स जिसके अंदर मंकी एपसर हुमन बींस आते हैं उनका क्या बोड़ी जो होती है वह बहुत बड़ी होती है ब्रेन बड़ा होता है इन एफल्ट एं डिलेटेबली साइज इंक्रीज रिलेंस रिलाइज ओन दे विजन ठीक है फुल्ली फोर हेड फोरवर्ड प्लेस राइज होती है बोनी प्लेट बाक ऑफ दा आई सॉकेट रिटर डिग्री आफ दा कलर विजन ठीक है female antonomy different होती है long gesturation होता है longer maturation होता है increased placental care होती है more social interaction होता है तो इसके कुछ main main points के है एक तो body बड़ी है brain बड़ा है इनका vision का जो vision जो है वह जादा है सब कुछ अभी तक जादा है ठीक है उसके बाद इनका female antonomy में maturation है वह भी जादा है placenter care जो है वह भी जादा है ठीक है और social interaction भी जादा है monkey के है 70% of all pyramids monkey जितने भी primates है उनमें से 70% के है monkey present है दो टाइप के होते है old and new जो मैं आपको पहली बता चके हूँ old में क्या downward facing nose होती है new world monkey white framed nose with a nostal that face is a upward almost arboreal tail with one explanation two groups present होते है इसके अंदर ये देखें small moroset and the primnese ये देखें दोनो ये भी किस में आते है anthropoids में आते है most primitive monkey है retain the crow instant of the name you look like the gallery to climb the tree just gallery climb करते ही tree को ऐसे करते है twins rather than the single birth कैसा है twin birth है rather than the single birth family group में mitted pair होते दो male और एक female present होता है males are very much involved in the infant care क्यों ज्यादा involvement होता है males का ज्यादा involvement होता है किसमे infant care में ठीक है ये care larger than ये ज्यादा होते है इसकी 30 species है इनकी जो diet vary करते है with combo of the fruit and leaf इनकी diet में fruits and leaf प्रेजन्ट होते है work mostly care aqua paddles है spider monkey are the semi branch birds ये लेखिए आब आते हम old world monkey अभी तह क्या था new world monkey old world monkey में still finding a new monkey April 2000 में 22, 2000 April में conversation international announced the discovery of two new mornoset species in the amazon basin of the Brazil Brazil में दो नई species जो है वो एनाउंस हुई थी कभ वो भी आपरेल 22, 2000 में बोथ आप species are the square size दोनल species कैसी थी बोथ दोनल species जो है वो गिलैरी की size थी there has been name उनके दोनों के नाम भग दिये गए है since 1992 10 new monkey species has been discovered in the Brazil और 1990 में ही ब्राजील में दो नए मंकी जो है वो भी discover हुए थे या दो नए मंकी जो थी वो भी discover हुए थी one family and two sub families जो है नए मकी तो इसमें क्या कि generalize करते हैं किसे generalize हैं कोलोबिन से generalize हैं बहुत सारे मोज जो हैं वो omnivorous होते हैं ठीक है omnivorous को हैं कि कहां पे found होते हैं सबसे बहली बात ही अफ्रीका में found होते हैं ठीक है store food wild of इसको food को अपना store कर देते हैं the number of the moscets are found in Asia Asia में present होते हैं diet के हैं इनकी leave diet है इनकी mostly अफ्रीका में present होते हैं Asia में present होते हैं ठीक है old world monkey का जो variety of locomotion इनका हर तरह का locomotion होते है इसमें कि अर्बोरियल भी आता है ठीक है वो बस हो गया प्लाइट्स हो गया तरिस्टिकल्स हो गया ठीक है semi branchination हो गया lapping हो गया significant sexual demorphism है specially in the testicle तरिस्टिकल है उनके अंदर के है sexual demorphism होते है females of the several have that gentiline then change according to the reproductive cycle uterus harmonially induced क्या करते है वो एक cycle induce करते है ठीक है homo-flicy homo-flicy evolutionary relationship that explains similarities between nw and ow मतलब new world and old world monkey के बीच के अंदर की similarities को describe करते है genetically defined destiny population responding to the similar जो new world monkey और old world monkey has been separated for the 30 million years ago ये 30 million year एको साल पहले ये चीज़े जो है वो separate हो चुकी थी mostly ये कहाँ पर इनके जो एंसिस्टर है वो फ्रीकन्स एंसिस्टर है ठीक है जो homo-nights मैंने कल आपको पता है थे सुपर फैमिली इंक्लूद्स लैस एप जिसमें आपका ये आते हैं ग्रेट में आपके गोलिलास वगयर आते हैं और हुमन्स में फैमिली और फुकिसकी hominates की families प्रिजेंट होते हैं hominates rate जो हती है lack of tail ठीक है larger body size ठीक है shortened trunk होते हैं musculate in the shoulder joint more complex behavior longer infant development and independence ठीक है और more complex brain ये सारे किसके अंदर आते हैं ये सारे traits किसके अंदर आते हैं hominates में क्या पहला leg tails होती हो बड़ी होती है body size बड़ा हुआ होता है shortened trunk होते हैं shoulder joint different होते हैं complex behavior होता है longer infant development independence होते हैं more complex brain होता है ये क्या है ये क्या है ये देखो monologue में spare है lack of the sexual digmorphism की कमी है mails share the equally in the childcare childcare के लिए क्या mails होते है वह equally share करते हैं large of the living primates walker exclusively vegetarian में मार्क दस चोक्षाल डाइप फॉर्म male ये होते हैं 400 LBS में प्रिजेंट होते है ये वोकर है ये type of walker है ये याद रखेगा last social group but with no single dominant male dominant कौन होता है male dominant होते है male dominant sexually dimorphing होते है but not as a pronounce ये गोरिला ये ये टिदिदिदिश Omnivorous होते है क्यूंकि विल्किल एं फोर मीट तिक है even will-kिल फोर मीट chimps होते है large social group for up to 50 fluid membership होते है members males for the core of the community females live often during the uterus बोनु बोज जो होते हैं वो अनदर स्पीशिज है छिंप की घिक है? वो अनदर स्पीशी है छिंप्स की आर्बोरियल है स्पेशली यह अन्युकार्ड दरसेौल रिलेशनिटिप इन किसके इंक्लूडिंग फीमेल तौ फीमेल इसके रिलेशनिटिप में female to female frequent corporation and the male and female bonds are the core frequent sexual behavior serves to minimize the stress between the individuals अब प्रिमिटिव के अदेप्शन से हैं कुछ ठीका लोकोमोटरी अदेप्शन पहला अदेप्शन जो है जितने में मैमल से जो ancestor of the primates था के वाज़ी वह बौत स्मोल होते थे especially quadrapedal and urbanal animals जो है who squared along the top of branch and limbed by the digging its screw on to the bath essential factor in upright posture of the pyramids reorientation of the body with respect to the gravity gravity के उसमें which necessity many skeletal, muscular and visual changes with the face being reduced and skull being get directly to the top of the vertebral column position which is in the forward, move and the face is reduced so that the skull is nicely because on the center of the base human is required to hold a little muscle action which can hold, their head reacts because of this balance because of this balance whereas animal like a gorilla with the heavy muscles requires heavy back muscles to hold their upper and what is the problem with a gorilla? what is the problem with a gorilla? it requires heavy neck muscles type of locomotion among the perimeters vertical clink, clamping flipping quadrupedalism which is running on branch snow climbing branch running and walking new world old world monkey new world monkey bipedalism modified branches arborism quadrupedalism slow climbing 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 and d vertebrates movement with a powerful grip movement with powerful grip चयाएं Adaption induced reduction in the index finger and the thumb Big toe are spread out of wide range This is allowed to enter Ella's hand and feet like force apps to enclose the branch to your grip branch running and walking their forelimbs and the handlimbs वो equally length मे चाहिए, face and hand limbs के लेंथ जो एक पर हुना है, through the hind limbs share slightly longer, gaps in the tree are closed by the gaping and tears are used for the balance थे दर्च किस के लिए use होती है बेलांस करने के लिए यस वाउंट इन रोल्ड वर्ल मंकी किस चीज में कहां पर मिलते हैं और जितने बी ओल्ड वर्ल मंकी शें उन में मिलते हैं एंटर्णोमिकल चेंज इस अडप्तिव तु इस टाइप अफ लोकोमोशन आज प्रिजेंस की प्रिजेंस होती है शौर्ट एंड बॉर्ट ट्रॉंग्रेटेड आम एंड लॉंग फिंगर्ड हैं ठीक है इस अनिमल आर्म लॉंग बट ऑल्सो एज इस अनिमल आ यह आनिमल के लिए व्यापक नहीं करते हैं बट लीप सुख टेक है New World जो भी हमारा नया वर्ल सेमी व्रांची निशन है उसमें क्या है The New World Member have the tail होती है और में which has used to the suspend themselves The rest of characteristics they resemble जितनी भी characteristics दबची है वो किसे resemble करती है Old World के साथ New World की कुछ characteristics जो है वो Old World Monkeys इसके साथ क्या Old World Primits के साथ जो है वो resemble करती है Testicles They are the two distinct testicles एक यह लोकोमोशन जिसमें लोकोमोशन में था है Ground Running and Walking दो कौन कौन से हैं एक तो Ground Running and Walking The Ground Running and Walking Baboons and the Pants Monkeys जो होते हैं Run and Walk on the Ground यह के Run भी कर सकते हैं and Walk भी कर सकते हैं इस पर Ground पर also on their Feet The Limbs are Equal Length इनके जो Limbs है वो कैसे होते हैं Equal Length के प्रिजेंट होते हैं Do not have to grasp the surface इनके अंदर वो Grasping की मतलब उनके सर्फेस से कुछ भी चीज़ को पकड़ने का कोई पोर नहीं उनके अंदर ग्रेक्टर स्टिक्स नहीं होते हैं The Relatively Length of the Thumb and the Index Finger For Favor a More Effective Crecious Grift अब आता है Walking Secondary Adaptation है किसका Ground Living पर जो रहते हैं उनका Secondary Adaptation है Chimpanzees and Gorilla have become a Quadra Pedal Probably because they have a large body size क्यों वो ऐसे क्यों है क्योंकि उनकी जो body है उसका साइज है वो बहुत जादा है But at the same time have retained the large, long arm But at the same time have retained the long arm, long finger And short thumb of their branching ancestors Long arms Long finger Short thumb While they walk on all fours Their torso is actually slanted with the head And higher Because of the disproportionately long arm The autonomically change associated with the type of locomotion Are the इसकी longation की वज़े से Pelvis के longation The hand of the hand इनके जो hand है वो नोट फॉर्मिंगे ग्रेट आंगल ठीक है But restrict the movement of the leg Habitually bend knee And the whole foot making a contact with the surface तो यह क्या था आपका पूरा adaption था प्रेमिंट्स का जो adaption था उसका लोकोमेट्री adaption जो भी है वो मैंने आपको यहाँ पर पूरा explain कर दिया है तो आपके इस वाले chapter में Chapter 1.5 में Chapter 1.5 में जो है आपका classification, evolution ठीक है Then, क्या बोलते हैं Adaption and taxonomy यह चार चीज़ें complete हो चुकी है एक तो आपका बच्चा है अभी behavior प्रेमिंट्स का क्या behavior होता है वो बच्चा है और क्या बच्चा मैं देखती हूं Main तो आपका प्रेमिंट्स का behavior बच्चा है ठीक है Main प्रेमिंट्स मतलब यह most probably कल कि तक क्लास में Pushy कोशिश रहेगी कि Friday नहीं तो Saturday की क्लास में यह chapter जो है वो पूरा complete हो जाएगा Chapter 1.5 आपका Friday Saturday की क्लास में complete हो जाएगा आप लोगो से request है किसी भी student को यह चाहते है कि वो आगे कोई भी chapter start होने से पहले वो previous year के हमनों question solve कर लें तो प्लीज आप comment box में comment कर दीजे कर दीजे कि आप previous year के question paper अभी chapter wise करते चलेंगे तो आपको confirm हो जाएगा कि आपने अभी तक जितना पढ़ा है वो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आप comment box में comment कर दीजे कि आप previous year question paper कर दीजे तो जिससे में next chapter start होने से पहले 1.5 के बाद 1.6 chapter start होने से पहले ही मैं आपको फिर question कर दूँगी क्योंकि अगर मैं पूरा work chapter complete होने का time कर लूँगी तो वो तो बहुत जादा time लज जाएगा ठीक है तो मेरी आप लोगों से request है फिर उसमें क्यों होगा हम 1.5 तक and then 9 chapter and 10 chapter के जुतने भी previous year के questions paper है वो हम आराम से बटके solve कर सकते हैं वो दो classes में भी solve हो जाएगे ठीक है बट आप लोगों में को comment करें कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है या फिर आपको paper solve करने है या नहीं करने है अगर हो मुझसे पूछना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपना नंबर कर दीजे मैं तो आपको एक ग्रूप बना लेंगे या फिर मैं आपको पर्सनली उस चीज़ पर आपको समझा दूंगे आपका वो टॉपिक और आपको नोर्स भी प्रोवाइट करवा द दीजे देन मैं आपको एक प्रूप बना कि आपको पर्सनली वहाँ पर चीजे समझा दिया करूंगे और आपको नोर्स में पर प्रोवाइट करवा दूंगी ठीक है अगर आपको कोई नोर्स चेहिए तो प्लीज आप कमेंट कर सकते हैं और अगर आपको कोई क्लास को टॉ तो फोर आपको टॉपिन करें अगर नोर। हीं यह दुरू कि रिवाइट करना चाहते हैं तो आप उसके लि nuclei को मेंट कर सकते हैं बट आप लोगों पूसके करना पड़ेगा तो मेरी प्लीज आप लोग उसी request है कि आप comment करिए और इस video को जितना हो सकते है उतना like करिए share करिए अपने friends circle में जो भी student जो है वो competitive exam की preparation कर रहे हैं और वो subjects हैं उनके पास तो please आप अपने friends के ताथ उसको share करिए जिससे उनकी आपकी भी help हो और आपकी भी help हो और इस channel को please subscribe करें जितना जादा subscribe करेंगे उससे आपका भी help हुझेगे मेरी भी help हुझेगे ठीक है please guys मैं आज के लिए आज के यही class आपकी खतम करती हूँ but मेरी please आप लोगों से request है कि इस videos को like करें and share करें thank you so much for watching this video and bye guys